हम बात कर रहे हैं SJVN की, अगर आज की दिन की बात करें तो हमको SJVN में 8% की गिरावट डेखने के लिए मिले हैं, पुरे मार्केट में हमको सेलिंग प्रेशर देखने के लिए मिला था, और उसी का इंपेक्ट हमको SJVN पे देखने के लिए मिला, जैसे 90 के लेवल को ब्रेकडाउन के हमको बड़ी गिरावट डेखने के लिए मिली है, और स्टॉक इस वक्त जहां क्लोजिंग दिया है, 84 का लेवल है इसके सपोर्ट जोन ही है, हमको स्टॉक ने 65 से बड़े तारगेट डिकाया, 100 टक का हमको तारगेट डेखने के लिए मिले 65 से 100 के लेवल से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया, और कुछ दिनों तक हमने देखा 90 के उपर सस्टेन हो रहा था, लेकिन आज जो मार्केट में गिरावट आई है, उस गिरावट के साथ SJVN ने 90 के सपोर्ट लेवल को ब्रेकडाउन कर दिया है, और एक बड़ी गिरावट के लिए मिली, हो सकता है कि लगातार अब इसमें मार्केट में हमको गिरावट डेखने के लिए मिली, अब इस पे नजर रखना है, इस टॉक को 84 के उपर SJVN को सस्टेन होना इंपोर्टन रहेगा, हो सकता है हमको 90 टक का यहां जम देखने के लिए मिले, जहां इस से पहले ह हमको सपोर्ट लेता हुआ, नजर आ रहा था, अभी थोड़ा सा इंतिजार करना है, स्टॉक को 90 के लेवल को ब्रेक आट होने देना है, यहां तक का जम हमको देखने के लिए मिल सकता है, लेकिन इस जम पे पोजिशन लेना थोड़ा रिस्की रहेगा, जो रिस्की ट्रेड है, अगर आप टिमेट अकॉंट ओपन करना जाते हो, तो डिस्क्रेप्चन में दीवी लिंग से कर सकते हो, जहां इस्टॉक ने क्लोजिंग दिए 84 का लेवल, इसका इमेडियाट सपोर्ट का का काम करना होला है, इसको ब्रेक डॉन करता है, तो 80 का लेवल तगड़े सपोर है, और उसको ब्रेक डॉन कर गया है, तो 70 का सपोर्ट हो सकता है, आमको 70 तक के भी गिरावट देखने के लिए मैं सकते हैं, इस्टॉक को अभी सस्टेन होने देना है, 84 के ओपर, अगर 84 के ओपर सस्टेन हो जाता है, इस्टॉक तो ऐसे कंडिशन में पोजिशन बना ही जा सकती है, फिर आगला तार्गेट 90 का रहेगा, इसको ब्रेक डॉट करके फिर आमको आगे 100 टक के भी तार्गेट देखने के लिए मिल सकते हैं, लेकिन अभी थोड़ा इंतिजार करना है,